NewsClick पे आपका स्वागत है। हम आज चर्चा करेंगे हफ्ते की urmilesh के साथ। urmilesh, अभी जो दिखाई पड़ रहा है कि जो ही चुनाव सामने आता जा रहा है, अभी तो तीन चार राज्यों के चुनाव अभी है और उसके बाद जनरल इलेक्शन भी है। BJP, मोदी ये अपना डेवलपमेंट की बात एकदम बंद करके ज़्यादा जो है communalism की जहर फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अभी राम मंदिर की बात हो रही है। लगता है कि स्टैचू और राम मंदिर ये सब के अलावा उनके पास कुछ विषय रह नहीं गया चुनाव में।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि सरकार को चलाने वाले लोग और सरकार के पीछे जो उसको रिमोट से चलाते हैं, दोनों तरह के लोग, इनको बिल्कुल एहसास हो गया है कि इन साढ़े चार सालों में सरकार ने जो परफॉर्म किया है वो बहुत बुरा है। लोग उस परफॉर्मेंस पर इनको किसी कीमत पर अगला पाँच साल नहीं दे सकते। तो जो आप जिस राज्य में भी जाइए, इनके राज्यों को जो पहले से बहुत दिनों से राज कर रहे थे, मध्य प्रदेश या राजस्थान, उनको आप देख लीजिए, जो हाल में जिन पर राज करना शुरू किया उत्तर प्रदेश देख लीजिए, अलायंस की सरकार बिहार में आई है, इनके इनको देख लीजिए। हर जगह इनकी राज्य सरकारें, सिर्फ मोदी सरकार नहीं, पूरे राज्यों में भी इनके नेतृत्व को लेकर एक नाराज़गी, और वो नाराज़गी अब आक्रोश में कन्वर्ट हो गई है, तब्दील हो गई है। लोग सड़क पे आ रहे हैं। ये ज़रूर है कि हर जगह लोगों को एक कुशल राजनीतिक विपक्षी नेतृत्व नहीं मिल रहा है, लेकिन लोग अपने से लड़ रहे हैं। अब आप लखनऊ में देखिए, कल वहाँ पर रोजगार के लिए लड़कों ने, लड़कियों ने मिल के जुलूस निकाला, इतना मारा है पुलिस ने, उसका कोई आ, आ, मतलब पहले का उदाहरण नहीं मिलता कि हाल फिलहाल का, वो भी लखनऊ शहर में, और रोज अक्सर हो रहा है।
और वो भी लखनऊ शहर में,
लोग कहते हैं कि लखनऊ हर सप्ताह कुछ न कुछ इस तरह के घटनाओं का, इस तरह के हादसों का गवाह बन रहा है। लेकिन आ, ये जो चीज़ें हैं ये राष्ट्रीय स्तर पर मीडिया में बहस का विषय नहीं बन रही हैं, खासकर मुख्यधारा मीडिया में। वो बहस का विषय बन जाती हैं वो क्या भाई राम मंदिर बनाएंगे, इतना 180 मीटर की मूर्ति, 182 मीटर की मूर्ति। अभी हुआ ये कि एक पटेल साहब की मूर्ति बना दी, तो पटेल साहब की मूर्ति के बाद अब योगी महाराज पीछे क्यों रहे मोदी महाराज से, तो उन्होंने कहा कि हम एक सौ इक्यावन मीटर की एक मूर्ति बनाएंगे सरयू के तट पर भगवान राम की। अरे भाई, एग्जैक्टली शिवाजी की मूर्ति का ऑलरेडी एक चल रहा है और बहुत दिनों से उस पर काम चल रहा है।
और एक शिवाजी की मूर्ति बनाने की भी बात चल रही है।
तो हमारा ये कहना है कि आप तीन हज़ार करोड़ की मूर्ति लगा रहे हो, आप छः हज़ार की लगाओ या आप आप 500 करोड़ की लगाओ, ये सारा जो आप अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर कर रहे हो, ये अनुत्पादक, यानी इसका कोई फ़ायदा सरदार पटेल के भक्तों को भी नहीं मिल रहा है या राम के भक्तों को भी नहीं मिल रहा है, जो सरदार पटेल को मानने वाले लोग हैं। अरे भाई, हार्दिक पटेल कोई सरदार पटेल का दुश्मन तो नहीं है, वो तो मोदी जी से ज़्यादा उनका समर्थक है, है? तो आप ऐसे लोगों को जेल में डालते हो, उनका जो आंदोलन होता है तो उसको देशद्रोही साबित करते हो, आप किसानों को पानी नहीं देते हो, किसानों से वसूल करते हो और ज़्यादा आप कहते हो कि नहीं इनका हम कोई भी कर्जा नहीं छोड़ेंगे, आप कारपोरेट का कर्ज जो है माफ़ कर देते हो, आप उनको बाहर भाग जाने की आज़ादी दे देते हो। तो मुझे लगता है कि ये सारा का सारा इनका मंदिर का मामला, मूर्ति, मंदिर मूर्ति दोनों, ये सारा का सारा अपने चुनावी एजेंडे को एक तरह से देख रहे हैं कि ये हमारा बिल्कुल फंस रहा है, कोई हमने काम नहीं किया है, तो अब जनता को फिर से बेवकूफ़ बनाओ और बेवकूफ़ बनाकर लोगों को फिर से एक बार कहो कि हम चुनाव में किसी तरह से धर्म के नाम पर आ जाएं। ये इनका पूरा का पूरा एजेंडा है। दूसरी पॉलिटिकल पार्टी जिसको कैसे काउंटर करती है इस पर निर्भर करेगा आगे का भविष्य।
इस पे एक चीज़ आपको बताना चाहता था कि हमने पहले देखा था कि राम मंदिर के नाम पे जब तक वो मस्जिद को निशाना बनाए हुए थे तब तो एक मोबिलाइजेशन हुई थी, वो उसका ऊर्जा जो है मस्जिद गिराने का था, वो एक हेट्रेड का जहर, communalism का जहर को फैलाने का था। पर राम मंदिर के नाम पे उस बहुत बार कोशिश करने के बाद भी ये उस तरह का कोई आ, क्या कहे मास मोबिलाइजेशन कर नहीं पाए। अब वो कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, फैसला के खिलाफ हम मोबिलाइज करेंगे। आपको क्या लगता है कि इस तरह के नारे से फिर हिंदुस्तान की जनता को इस तरह से बहला सकते हैं?
देखिए, बिल्कुल साफ साफ अगर मैं कहूँ तो <clears throat> इस मुद्दे पर आज की तारीख में स्वयं जो आ, एक ज़माने में उन्नीस सौ बानवे में या उसके पहले इक्यानवे में शिला पूजन वगैरह जब हो रहा था और उसके बाद में भी जो अयोध्या और पूरे देश में इन लोगों ने खासकर हिंदी बेल्ट में दुष्प्रचार का एक अजीब जहरीला माहौल बनाया, उस माहौल से प्रभावित लोग जो अब बूढ़े हो गए हैं उन लोगों को भी अब लगता है, मैं कई लोगों से बात करता हूँ पार्क में, आ, कभी कॉफ़ी हाउस में, कभी मुलाकात होती है तो लोगों से मैं फ़ोन करके भी पूछता हूँ उत्तर प्रदेश बिहार के लोगों से, सब लोगों का कहना है कि भाई ये बार बार हांडी नहीं चढ़ती है काठ की, ये एक ही बार चढ़ती है। तो लोगों को समझ में आ गया है कि वो एक फ्रॉड था, वो पूरा का पूरा एक झूठ था, मिथ्या का एक पूरा विशाल एक बाउंडर खड़ा किया गया था, वो बिल्कुल नहीं चल सकता, पहली बात। दूसरी बात, इन्होंने पहले कहा कि हम ठीक है, हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करेंगे साहब, अब कह रहे हैं कि नहीं साहब सुप्रीम कोर्ट बहुत देर कर रहा है। अब कल भैया जी जोशी जो आरएसएस में सेकंड पोजीशन पे हैं, उन्होंने कहा कि समाज की भावना का सुप्रीम कोर्ट को ख्याल करना चाहिए, यानी सुप्रीम कोर्ट संविधान का ख्याल ना करे, सुप्रीम कोर्ट समाज की भावना। और समाज में भी कौन लोग? कुछ लोग। अरे भाई हिंदू तो इस देश में बहुमत में है, मेजॉरिटी उनकी है।
आप क्या कोई रेफरेंडम कराए हैं हिंदू समाज में? किस समाज में आपने उनकी भावना, आप किस भावना, राहुल गांधी विपक्ष के नेता हैं, वो भी तो हिंदू परिवार के हैं। आप मुलायम सिंह से लेकर तेजस्वी यादव, तमाम लोग, सभी, कोई कोई ऐसा तो नहीं है सभी हिंदू समाज से पैदा हुए हैं, लेकिन आपने किन हिंदुओं का ठेका ले रखा है? बार बार अब तो लोग सवाल उठा रहे हैं। और मैंने सुना है कि अयोध्या के साधु और महंत भी कह रहे हैं कि भाई आप किसके ठेकेदार हैं? आप नागपुर में रहते हैं, आप अयोध्या में राजनीति करते हैं अयोध्या के नाम पर, ये ये राजनीति बंद होनी चाहिए। अब वो कह रहे हैं कि हम उन्नीस सौ बानवे जैसा आंदोलन करेंगे। आपकी सरकार है, किसके खिलाफ आंदोलन करेंगे? सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ आंदोलन करेंगे या मोदी सरकार के खिलाफ आंदोलन करेंगे? ये ये बात उनको समझ में नहीं आ रही है। और आंदोलन में किसको आप मोबिलाइज करेंगे? जनता आपके साथ नहीं, जनता तो आपसे रोजगार मांग रही है, किसके करेंगे?
और किसके खिलाफ करेंगे?
आप लाठी जनता को दे रहे हैं, आप बच्चों को। अभी कल मैं देख रहा था जितने बच्चे बाइट दे रहे थे टेलीविज़न पे, वे सारे के सारे बच्चे तो अपर कास्ट हिंदू परिवारों के थे। आप किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं?
अच्छा, इस पर और एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता था। पाकिस्तान में इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और आपने देखा है कि उसके आसिया बीबी के केस पे, और उस पर आप देखे हैं कि वहाँ पर भी कुछ लोग इसको उन्माद को फैलाना चाहते हैं इसके खिलाफ, सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, उसको निशाना बना के, और वही राजनीति है जो यहाँ मोदी सरकार या BJP आरएसएस करना चाहती है।
आसिया बीबी के। लेकिन प्रवीण, बड़ी दिलचस्प बात है कि एक मुल्क जो इस्लामी मुल्क अपने को साबित, अपने को रिकॉग्नाइज करता है कि हम हम इस्लामी राष्ट्र हैं, हम एक सेकुलर डेमोक्रेटिक राष्ट्र हैं। कितनी बड़ी विडंबना है कि वहाँ की सरकार, इमरान खान कोई उनकी प्रशंसक नहीं है, हम जानते हैं कि उनकी राजनीति क्या है या क्या हो सकती है, लेकिन वो अपनी जनता का आह्वान कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं कि वो कठमुल्ला लोग, जो कट्टरपंथी लोग हैं, उनके बहकावे में ना आए। और यहाँ की जो सरकार है, सेकुलर डेमोक्रेटिक इंडिया की सरकार है, उससे जुड़े लोग, उस उस दल का जो राज कर रहा है दल, उसका जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है शबरीमला में और अयोध्या को लेकर के हर इशू पे कह रहा है जनता से कि आप सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, सुप्रीम कोर्ट की बात को ना मानो, सुप्रीम कोर्ट में जो वर्डिक्ट आ रही है उसके खिलाफ माहौल बनाया जा रहा है इस देश में। कितनी अजीब बात है। एक एक पड़ोस का मुल्क जो है वो कट्टरपंथियों से लड़ने का आह्वान कर रहा है और यहाँ हम कट्टरपंथी बना रहे हैं अपने लोगों को। ये भयानक दौर है और मैं समझता हूँ कि संविधान की इससे ज़्यादा अवमानना, संविधान को इस तरह से नोचने की कोशिश स्वयं सत्ताधारी जो कर रहे हैं, वो मैं समझता हूँ कि इतिहास में अनप्रेसिडेंटेड है।
एक एक आखिरी बात कि चुनाव के माहौल, चुनावी हम उस स्तर पे आ रहे हैं कि अभी चुनाव होने वाला है। तो इस पे election commission का क्या रवैया रहनी चाहिए? क्योंकि इलेक्शन में चुनाव का इस्तेमाल करना और धन को इस्तेमाल करना दोनों एक हिसाब से गलत माना जाता है। तो अभी तक इसमें कोई ऐसी कदम ले पाया क्या election commission जिससे रोकी जा सकती है?
देखिए प्रवीरदा बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है अपने देश में पिछले कुछ वर्षों से मैं देख रहा हूँ और कि हमारे यहाँ आरपी एक्ट है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट, उसको हमने अमेंड किया। अमेंड करने पर भी हम जो उसकी एक आर्टिकल है 123 तीन, वो बहुत क्लियरली वो आर्टिकल कहती है कि चुनाव में जाति, संप्रदाय, धर्म और भाषाई संकीर्णता के आधार पर प्रचार को बिल्कुल हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। इसके अलावा जो कोड ऑफ कंडक्ट बनाया है निर्वाचन आयोग ने, कोड ऑफ कंडक्ट में क्या करें क्या न करें, राजनीतिक दलों को क्लियर कट संदेश दिया गया है। उसमें भी एक आर्टिकल ऐसी है जो बताता है, जो कहता है कि किसी भी उम्मीदवार को, उसके समर्थक को भी और उस दल को भी, अगर दल का है तो, आप धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर दुष्प्रचार या प्रचार की इजाज़त नहीं दे सकते। मेरा ये कहना है कि इस वक्त भारत में जिस तरह के हालात पैदा किए गए हैं, इस वक्त हेल्थ के बारे में, एजुकेशन के बारे में, खेती के बारे में, किसानी के बारे में, मजदूर के बारे में, छात्र के बारे में, किसी के बारे में चुनाव में ये सत्ताधारी दल और उसके आनुषंगिक पार्टियाँ कोई भी बात नहीं करना चाहते। वो सिर्फ बात कर रहे हैं मंदिर, मस्जिद, मूर्ति। आई मीन आप इसके अलावा कोई बात ही नहीं कर रहे और election commission खामोश बैठा है। और election commission कहता है कि संवैधानिक संस्था है हम और हम स्वायत्त हैं, हम स्वतंत्र हैं। अरे भाई, आपकी स्वतंत्रता, आपकी स्वायत्तता, आपकी संवैधानिकता, इन दोनों एक्ट जो स्वयं एक तो भारत की सरकार, भारत की जनतांत्रिक जो प्रणाली है उसके तहत बना, हमने संसद में पास किया, दूसरा आपने स्वयं बनाया। देखिए, आप याद करें, बाल ठाकरे साहब जो उम्मीदवार नहीं थे, उन्होंने 1986 के चुनाव में मुंबई के विले पार्ले इलाके में का एक एक प्रचार के समय उन्होंने अपनी पार्टी की तरफ से धर्म और संप्रदाय का इस्तेमाल करना चाहा। भाषण में शुद्ध रूप से सांप्रदायिक एजेंडे पर, नारे पर उन्होंने पार्टी को अपने जिताने की कोशिश की। उस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में केस चला, सॉरी बॉम्बे हाई कोर्ट में केस चला। बॉम्बे हाई कोर्ट में जहाँ तक मुझे याद है जस्टिस बरूचा थे उस वक्त सुनवाई कर रहे थे। उन्होंने कहा, उन्होंने अपने फैसले में इनको डिबार किया कि ये वोटर या उम्मीदवार के रूप में कभी भाग न ले सकें छः साल। और उस फैसले को चुनौती जब दी गई तो वो सब कुछ क्लियर हो गया और वो हाई कोर्ट की बात ही रह गई। अंत में ये मामला election commission के यहाँ गया। के आर नारायणन साहब उस समय राष्ट्रपति थे। राष्ट्रपति ने रिफर किया, दो मेंबर्स की कमेटी बनी, एम एस गिल साहब और लिंगदोह साहब। और ये बाल ठाकरे जो उस समय के महाप्रतापी सांप्रदायिक महाबली थे, आ, उनका उनका कोई जोड़ नहीं था उस समय, जिस तरह के जिस तरह की बातें वो करते थे, आ, और उनको छह साल के लिए भारत में मतदाता के तौर पे डिबार कर दिया गया कि वो मतदाता भी नहीं रह सकेंगे, क्योंकि उम्मीदवार तो वो थे नहीं और उनसे पूरी मुंबई थरथराती थी। कानून ने अपना काम किया, जनता ने उस पर मुहर लगाई, एक सबक मिला लोगों को। कई सालों तक मुंबई में या आसपास के इलाकों में सांप्रदायिक दुष्प्रचार चुनाव में खत्म कर दिया गया, बंद हो गया। आज फिर उससे दुगुना, बल्कि उससे दस गुना दुष्प्रचार किया जा रहा है आरएसएस द्वारा, बीएसपी द्वारा। आप टेलीविजनों द्वारा देख लीजिए, जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं वो स्वयं दुष्प्रचार का हिस्सा बने हुए हैं।
पाँच छह चैनल्स तो ही कर रहे हैं।
तो बिल्कुल, तो मेरा ये कहना है कि ये हमारे देश में रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट के खिलाफ है, चुनाव आयोग की अपनी जो कोड ऑफ कंडक्ट बनाया है, क्या करें क्या ना करें उसके खिलाफ है। निर्वाचन आयोग खामोश है। मेरा सवाल भारत के निर्वाचन आयोग से है कि वो अपनी खामोशी कब तोड़ेगा।
धन्यवाद उर्मिलेश हमारे स्टूडियो में आने के लिए, और ये चर्चा हम जारी रखेंगे अगले हफ्तों में भी। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद। हमारे यूट्यूब चैनल और हमारा वेबसाइट को देखते रहिए।